शिक्षा की प्रचलित प्रणाली को हतोत्साहित किया तथा पश्चिमी शिक्षा और अंग्रेजी भाषा को बढ़ावा दिया। 1813 के चार्टर्ड अधिनियम में भारत में शिक्षा के प्रसार के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने के प्रावधान को अपनाया गया। 1823 ईस्वी में general committee of public instruction का गठन किया गया, जिसकी मुख्य जिम्मेदारी शिक्षा के लिए एक लाख रुपए के अनुदान ग्रांट की थी। समिति में 10 यूरोपीय सदस्य थे, जिसमें आंग्ल एवं प्राच्य दोनों शिक्षा माध्यमों के समर्थक शामिल थे। आंग्ल शिक्षा के समर्थकों के नेता ट्रिविलियन थे, जबकि ए एच टी प्रिंसेप प्राच्य शिक्षा के समर्थकों के नेतृत्वकर्ता थे। जिसका बाद गव, जिस इसके बाद governor general Lord William Bentinck 1828 से 1835 ईस्वी के शासनकाल में 7 मार्च 1835 को लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव को स्वीकृत कर भारत में अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम मान लिया गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। तो किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया? तो यह कर दिया था 1813 के साथ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो एक्सप्लेनेशन इसका है, 1813 के चार्टर्ड अधिनियम के माध्यम से ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था, जबकि 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा कंपनी के समस्त व्यापारिक कार्य समाप्त कर दिए गए तथा भविष्य में कंपनी को केवल राजनीतिक कार्य ही करने थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त किया है? तो यह किया था 1813, जो कि अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा, 1813 का चार्टर्ड एक्ट था। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है question number seven, charter act 1813 के संबंध में निम्नलिखित में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिए गए, एक दो तीन। पहला कथन है, इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार एकाधिपत्य को चाय का व्यापार तथा चीन के साथ व्यापार को छोड़कर समाप्त कर दिया। दूसरा कथन है, इसने कंपनी द्वारा अधिकार में लिए गए भारतीय राज्य क्षेत्रों पर ब्रिटिश राज्य क्राउन की संप्रभुता को सुदृढ़ किया कर दिया। तीसरा है, भारत का राजस्व अब ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में आ गया था। तो इसमें कौन सा कथन सही है? तो इसमें एक और दो सही है, बल्कि ये जो तीसरा वाला कथन है ये राजस्व ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में आ गया था, ये नहीं है। देख लेते हैं, चार्टर्ड एक्ट 1813 द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार चीन और चाय के व्यापार पर एकाधिकार बना रहा, समाप्त कर दिया गया। साथ ही इस एक्ट के माध्यम से कंपनी द्वारा अधिकृत भारतीय राज्य क्षेत्रों पर ब्रिटिश क्राउन की संप्रभुता को सुदृढ़ भी किया गया। इस एक्ट से हालांकि कंपनी को आगे 20 वर्षों के लिए इन क्षेत्रों का अधिकार और राजस्व सौंपा गया, तथापि इस यह ब्रिटिश क्राउन की संप्रभुता के प्रतिकूल नहीं होना था। इस प्रकार प्रश्नगत कथन एक और दो सही है, परंतु तीन सही नहीं है, क्योंकि भारत का राजस्व अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के अधिनियम द्वारा ब्रिटिश संसद के सीधे नियंत्रण में ले लिया गया था, न कि 1813 में। ठीक है, यहाँ तेरह कहा था कि 1813 में राजस्व ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में आ गया था, नहीं तो अठारह सौ अट्ठावन में आया था।
जब ब्रिटिश कैबिनेट मंत्री के अधीन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का पद बना तथा विशेष राजस्व प्रशासन में उसकी सहायता के लिए काउंसिल ऑफ इंडिया का गठन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, किस अधिनियम के भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? चार कथन में स्टेटमेंट, चार ऑप्शन है, चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तैंतीस, चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तिरपन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन या इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ तैंतीस का। तो चार्टर्ड एक्ट 1833 की धाराओं में सबसे महत्वपूर्ण धारा संख्या सत्तासी थी, जिसमें यह कहा गया था कि किसी भी भारतीय अथवा क्राउन की देशज प्रजा को अपने धर्म, जन्म स्थान, वंशानुक्रम, वर्ण यानी कलर अथवा इनमें से किसी एक कारणवश कंपनी के अधीन पद अथवा सेवा के अयोग्य नहीं माना जा सकेगा। कालांतर में राजनीतिक आंदोलन में 1833 एक्ट की यह धारा प्रशासन में भागीदारी हेतु मुख्य आधार बनी। तो देखिए आज हम लोगों ने ये इसको चेक करने के लिए किया था कि कैसा लाइव आ रहा है। तो हम लोग नेक्स्ट में अगर वीडियो बनाया जाएगा तो उसमें ब्रिटिश ताज के शासनाधीन शासनाधीन पारित अधिनियम के बारे में पढ़ा जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।